मेरे प्यारे साथियों, उत्तर प्रदेश में कुरोना महमारी की वज़े से स्तिती बहुत ही जादा बिगड़ रही है। और सचाई सामने लाए। क्योंकि आज जो स्थिती है वो सही नहीं है। आप सोचे कि बाइस करोड़ लोगों में से सिरफ पिचासी लाख लोगों को वैक्सीन लगी है। आपको रेमडेजेविक के अड्मिनिस्टेशन से पहले डीम के पास जाके स्लिप लेने की ज़रत है। बैड उपलब नहीं है। ऑक्सिजन उपलब नहीं हिंदुस्तान दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीन मैनुफेक्टरर है। क्योंकि हमने अपने प्र के लिए भगवान जाने किस लिए वैक्सीन को एक्सपोर्ट कर दिया। अलग-अलग बेशों में भेज रहे हैं। जबकि हमारे यहां कभी है। इसकी प्लानिंग ठीक तरे से करनी चाहिए। ठीक है नई की। अब अब भी समय है कि ठोज स्ट्राटीजी बनाई जाए। मजबूती से कदम उठाए जाए। और जो सबसे ज्यादा पीरित हैं। जो गरीब जनता हैं। उनके लिए फाइनाशल सपोर्ट मिलनी चाहिए। जो छोटे-छोटे व्यापारी हैं। जो दुकानदार हैं। जिनका फिर से बिजनेस बंद होने जा रहा है। उनके लिए खास तोर से कोई पैकेज ढूंडा जाए। मैं आग्रे करना चाहती हूं उत्तरप्रदेश सरकार से कि आपका प्रशासन आक्रमप होने के बजाए संवेधन शीर बन जाए। कॉंग्रेस पार्टी की उत्तरप्रदेश सरकार के साथ राज़री तिक मतभेध हो सकती है। और हमेशा रहेगी। लेकिन इस समय मैं कहना चाहती हूं कि हम सब एक साथ खड़े हैं। कॉंग्रेस पार्टी जनता के साथ कंदे से कंधा मिलाकर इस महामारी का सामना करेगी। आप सबकी भी जिम्मेदारी बनती है कि सारे नियमों का आप पालन करें। मास्क पहनिये, हो सकता है तो डबल मास्क पहनिये, घर से कम से कम निकलिये, हाथ खूब धोएं। तो इन पर जरूर ध्यान दीजेगा अपनी जिम्मेदारी भी आप पूरी साथ भानी से आपने भाएगे।